हाँ तो हम कह रहे थे हमने यहाँ तुम लोगों को क्यों बुलाया है? तो सुनो, हमने यहाँ इसलिए बुलाया है। सर जी। हाँ। एक बात पूछनी है। बोलो। आपने हम लोग को यहाँ बुलाया काहे के लिए? बता रहे हैं, बता रहे हैं, काहे मारे जा रहे हो, बैठो। बच्चों की लगातार शिकायतें आ रही हैं आप लोग के खिलाफ।
अभी दोस्तों जो आपने कार्टून कॉमेडी वाला वीडियो देखा ना, ये यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा चलता है। तो दोस्तों पहले मैं यहाँ पे आपको इसको ओपन करके दिखा देता हूँ कितना ज़्यादा चलता है और कितना कम वीडियो डाल के ये अपने चैनल को बहुत ज़्यादा ग्रो कर चुका है। तो दोस्तों मैं पहले आपको ये दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इसको Apne mobile से बना सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा जो इसका ऑनर है ये इसको कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में बनाता है, पर यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसको Apne mobile में बना सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसका व्यूज़ दिखा देता हूँ और आपको ये दिखा देता हूँ कितना कम वीडियो डाल के अपने चैनल को कितना ज़्यादा ग्रो कर चुका है। तो हम यहाँ पे आ जाते हैं सर्च में, सर्च कर लेते हैं एम जे ओ, ठीक है। इस चैनल का नाम है मेक जोक ऑफ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेक जोक ऑफ का चैनल आ चुका है, इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 मिलियन से ज़्यादा इसके सब्सक्राइबर हैं, ठीक है। और वीडियो कितना डाला है, 75 ओनली, ठीक है। 75 वीडियो सिर्फ डाला है और इसमें 12 मिलियन से ज़्यादा इसके सब्सक्राइबर हैं। समझ रहे हो मतलब कितना ज़्यादा इस वीडियो का डिमांड है, ठीक है, कितना लोग इस टाइप के वीडियो को पसंद करते हैं। और दोस्तों आप सोचो कि अगर आप भी इस टाइप का वीडियो बना के अपने चैनल पर अपलोड करते हैं तो दोस्तों आपका चैनल क्यों नहीं ग्रो होगा, 100% ग्रो होगा। तो सबसे पहले दोस्तों इस चैनल के वीडियोस का हम व्यूज़ देख लेते हैं कि कितना व्यूज आता है एक वीडियो पे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम आ जाते हैं वीडियो वाले सेक्शन में। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो लेटेस्ट वीडियो डाला है, यहाँ पे आप 4.4 मिलियन आप देख सकते हैं, 3 हफ्ता पहले इसने डाला है, 3 वीक अगो, ठीक है। 3 हफ्ता पहले डाला है, 4.4 मिलियन इसके जो है व्यूज आ चुके हैं एक वीडियो पर। और उसके बाद उसके पहले वाले वीडियो पर जाओगे तो 6 मिलियन व्यूज आ चुके हैं और उसके पहले जाओगे तो 4.5 मिलियन। मतलब कि दोस्तों कोई ऐसा वीडियो इस चैनल पर है ही नहीं जिसमें मिलियन में व्यूज ना हो। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप जितना नीचे जाएंगे दोस्तों, जैसे कि जितना नीचे जाएंगे उतना ओल्डेस्ट वीडियो पे जाएंगे, ठीक है। अब ये जो वीडियो है ना, ये हमेशा देखा जाता है, ऐसा नहीं कि मतलब आज ट्रेंड में चल रहा है उसके बाद फिर कभी नहीं देखा जाएगा। तो दोस्तों आप भी अगर इस टाइप के वीडियो बनाएंगे तो आपका भी चैनल ग्रो होने का 100% चांस है, लिख कर ले लो, ठीक है। अब दोस्तों इस टाइप के वीडियो को आपको बनाना कैसे है, इसके लिए दोस्तों आपको कोई बहुत बड़ा सेटअप नहीं चाहिए, कंप्यूटर लैपटॉप ये सब नहीं चाहिए। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस टाइप के वीडियो को Apne mobile में कैसे बना सकते हैं। मैं आपको कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में बताने वाला नहीं हूँ, वीडियो पर आखिरी तक बने रहें तभी दोस्तों आपको समझ में आएगा और दोस्तों आप उस जैसे वीडियो को बना के अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च करना है एम जे ओ, ठीक है। एम जे ओ मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, एम जे ओ, और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे और टाइप करना सी टू, ठीक है, सी टू, यहाँ पे मैंने कर लिया टाइप। टाइप करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे सर्च पे आपको कर देना है क्लिक, ठीक है। अब आपके सामने यहाँ पे एक एप्लीकेशन आ जाएगा एम जे ओ सी टू, ठीक है। ये वाला एप्लीकेशन जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद इंस्टॉल भी हो जाएगा। इंस्टॉल हो जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है।
स्क्रिप्ट या स्टोरी के लिए आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है Hindi jokes. Hindi jokes type करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे लिंक आ जाएंगे, आप यहाँ किसी भी लिंक पे क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ज़बरदस्त टाइप के जोक आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इन सारे जोक को आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसी के जैसा आपको यहाँ पे डायलॉग बोलना है। स्टोरी को दोस्तों हमने यहाँ से डाउनलोड कर लिया। अब जाके अपने एप्लीकेशन में हम वीडियो को एडिट करेंगे। तो यहाँ पे हम एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे गूगल अकाउंट से इसको लॉगिन करना है, या फिर आप एज ए गेस्ट पे क्लिक करके यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे एज ए गेस्ट पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो अब यहाँ पे आपका एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। पहली बार आप इसको ओपन करेंगे तो ओपन करने के साथ आपको यहाँ पे थर्टी क्रेडिट्स मिलेगा। ये क्रेडिट्स क्या होता है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे बैकग्राउंड ऐड करने से पहले मैं आपको समझा देते हैं क्रेडिट क्या होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ऊपर कॉर्नर पे क्रेडिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको प्लस वाले निशान पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अस्सी रुपये में आपको यहाँ पे सौ क्रेडिट मिलते हैं और तीन सौ पचास रुपये में आपको पाँच सौ क्रेडिट मिलते हैं। और अगर आप फ्री में क्रेडिट को अर्न करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे फ्री का ऑप्शन में मिल जाता है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पे ऐड दिखाया जाएगा। मतलब कि दोस्तों ये पूरा एप्लीकेशन आपके लिए फ्री है, पर यहाँ पे आपको कोई चीज़ खरीदना है, जैसे कि आपको बैकग्राउंड लेना है, कैरेक्टर लेना है या कोई भी चीज़ आपको यहाँ पे लेना है, तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड देखना पड़ेगा और आपको क्रेडिट जमा करना पड़ेगा। क्रेडिट आपके पास जितना ज़्यादा रहेगा उतना ही ज़्यादा आप वीडियो बना पाएंगे। ऐड को फुल वॉच करने के बाद आपके अकाउंट में तीन क्रेडिट ऐड कर दिया जाएगा।
तो यहाँ पे दोस्तों हमने जाना कि कैसे क्रेडिट को अर्न करना है। अब यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप उससे कोई भी चीज़ खरीद सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जाना है एसेट्स में और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको इन्वायरमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे कैरेक्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। थोड़ा और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे एसेट्स यानी कि मतलब आपको पिस्टल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने कैरेक्टर के हाथ में पिस्टल भी पकड़ा सकते हैं। तो अब चलो यहाँ पे मैं कोई भी बैकग्राउंड को यहाँ पे आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों अगर आपको ये वाला बैकग्राउंड डाउनलोड करना है तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको ऐड देखना होगा। ऐड देखने के बाद आपको फ्री में वो बैकग्राउंड डाउनलोड करके मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये थ्री डी में है। अब इसको ऐड करने के लिए आपको आ जाना है बैक और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इन्वायरमेंट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप अपने वीडियो के लिए कोई भी बैकग्राउंड को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मेरा जो स्टोरी है वो क्लासरूम से रिलेटेड है, तो यहाँ पे हम अपने क्लासरूम वाले बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आप सेलेक्ट करके आएंगे तो आपको यहाँ पे क्लासरूम का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। अब क्लिक करने के बाद दोस्तों बैकग्राउंड तो आपका आ चुका है। अब यहाँ पे आपको कैरेक्टर को सिलेक्ट करना है।
दो कैरेक्टर आपको दोस्तों एप्लीकेशन फ्री में देता है बगैर क्रेडिट को यूज़ किए। इनको ऐड करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको इनके ऊपर सिंपली टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपका जो फ्रेम रहेगा उसमें ये सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दोनों कैरेक्टर पे क्लिक किया है और दोनों कैरेक्टर आपके फ्रेम में आ चुके हैं। इनके अलावा दोस्तों अगर कोई कैरेक्टर को और एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे कैरेक्टर वाले ऑप्शन पर जाके ऐड मोर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे। पहला ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा क्रिएट का और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड का। यहाँ से आप दोस्तों क्रिएट पे जाके नया कैरेक्टर आप अपना बना सकते हैं, खुद का कैरेक्टर बना सकते हैं।
और डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन के स्टोर में जाके कुछ कैरेक्टर को खरीद सकते हैं आप अपने क्रेडिट को यूज़ करके।
तो इसको खरीदने के लिए सिंपली आपको कैरेक्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी आप कैरेक्टर पसंद करते हैं, जिसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपका कैरेक्टर डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद दोस्तों अब अपने फ्रेम में इसको ऐड करने के लिए सिंपली इस कैरेक्टर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको दस क्रेडिट यहाँ पे देना पड़ेगा और देने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो टाइमलाइन है वहाँ पे आपका कैरेक्टर आ चुका है और आपके जो क्रेडिट अकाउंट है वहाँ से आपका दस क्रेडिट कट चुका है। अब इस पर टैप करके आप अपने टाइमलाइन में इसको ला सकते हो। अब इन कैरेक्टर्स में से किसी कैरेक्टर को कस्टमाइज़ करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा और कट का ऑप्शन मिलेगा। तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका कैरेक्टर आ जाएगा जिसको आप कस्टमाइज़ करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप इसके हेयर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हेयर पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे आपको हेयर के ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको चार मेल और चार फीमेल के हेयर कट मिल जाएंगे। किसी पे भी आप क्लिक करके उसको सेट कर सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों आप अपने कैरेक्टर का मूछ और दाढ़ी भी सेट कर सकते हैं। कैरेक्टर के कपड़े अगर आपको चेंज करने हैं तो यहीं पे दोस्तों आपको इसका भी ऑप्शन मिल जाएगा, यहीं से आप सेट कर सकते हैं। उसके नीचे का बॉटम भी अगर आप चेंज करना चाहते हैं, उसके कलर को चेंज करना चाहें वहाँ भी आप कर सकते हैं। कैरेक्टर को अगर आपको कैप लगाना है या फिर टीका लगाना है, घड़ी लगाना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से आप कैरेक्टर के साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं। और फिर नेक्स्ट सेटिंग को क्लिक करके उसके बाद यहाँ पे इसके आवाज़ को भी आप मोटा और पतला कर सकते हैं, मतलब कि लेडीज़ की आवाज़ में कर सकते हैं, जेंट्स की आवाज़ में कर सकते हैं, बच्चे की आवाज़ में कर सकते हैं, बूढ़े की आवाज़ में कर सकते हैं। और यहीं से आप अपने कैरेक्टर से कोई भी एनिमेशन करा सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे कैरेक्टर से एनिमेशन कराने वाला। तो यहाँ पे आपको पाँच से छः ऑप्शन मिल जाते हैं एनिमेशन कराने के लिए। आप यहाँ पे किसी पे भी क्लिक करके एनिमेशन करा सकते हैं। कैरेक्टर को कस्टमाइज़ करने के बाद आपको यहाँ पे सेव वाले बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको पाँच क्रेडिट देना होगा, उसके लिए आपको यहाँ पे अलाउ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपका कैरेक्टर यहाँ पे कस्टमाइज़ हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों हमने अपने सीन के मुताबिक तीन कैरेक्टर को ले लिया है। यहाँ पे हमारे सारे कैरेक्टर आ चुके हैं। अब क्या करना है, हम इनको एनिमेशन कराएंगे। उसके लिए आपको यहाँ पे शूटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे शूटिंग वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आपको कर लेना है क्लिक। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे क्लासरूम में इंटर कर जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ज़बरदस्त थ्री डी एनिमेशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको इसके कुछ कंट्रोल समझा देता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पे जो टीचर है इसको अगर आपको कुर्सी पे बिठाना है तो आपको यहाँ पे इस तरह से लेके आना है और उसके बाद आपको यहाँ पे कुर्सी वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जो टीचर का कैरेक्टर है ये कुर्सी पे बैठ चुका है। क्लासरूम में कैमरा एंगल सेट करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे राइट साइड में ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से कैमरा एंगल को सेट कर सकते हैं। जैसा आप यहाँ पे रखना चाहें यहाँ से आप रख सकते हैं। अब मान लो दोस्तों आपको इस कैरेक्टर को यहाँ से उठाना है। उठाने के लिए आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टैंड अप का, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको स्टैंड अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे कैरेक्टर आपका खड़ा हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों आप इसको जो है वॉक करा के उसके बाद नीचे लेके आ सकते हैं। नीचे लाने के बाद जहाँ पे आप इसको सेट करना चाहें वहाँ पे आप ले जाके इसको सेट कर सकते हैं। अब मान लो इस छड़ी को आपको कैरेक्टर के हाथ में देना है, तो दोस्तों कैरेक्टर को छड़ी के पास लेके आना है। यहाँ पे पिक का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे तो उसके हाथ में वो छड़ी आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं उसके हाथ में वो छड़ी आ चुका है। बाकी कंट्रोल को हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपको क्रोमा का मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो पूरा स्क्रीन ग्रीन हो जाएगा। यहाँ से आप कोई भी बैकग्राउंड को ऐड कर सकते हैं। सेकंड नंबर पे आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। थोड़ा और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आप क्लिक करके आप अपने कैरेक्टर से एनिमेशन करा सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे पहले क्रोमा को हम डिसेबल कर लेते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हमने क्रोमा को डिसेबल कर लिया। डिसेबल करने के बाद बाकी के सेटिंग आपको मैं समझा देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको नेविगेशन की मिल जाएगा, यहाँ से आप अपने कैरेक्टर को जहाँ चाहें वहाँ लेके जा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे आपको करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ से चलो कैमरा एंगल को चेंज कर लेते हैं। चेंज करने के बाद दोस्तों मैं आपको यहाँ पे इसका एक्सप्रेशन दिखा देता हूँ कैरेक्टर का, कि यहाँ पे किस तरह से एक्सप्रेशन करेगा। चेहरे का जो एक्सप्रेशन होता है वो कैसे करेगा यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। जिस कैरेक्टर से आपको एक्सप्रेशन कराना है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे वा-, ये वाले कैरेक्टर से एक्सप्रेशन कराना है, इस पर चेहरे पे कुछ एक्सप्रेशन कराना है। तो यहाँ पे मैं इस कैरेक्टर को सेलेक्ट कर लिया हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों आपको चार चार एक्सप्रेशन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हैप्पी, सैड, एंग्री ऐसे आपको एक्सप्रेशन मिल जाएंगे, जिसको आप चाहें यहाँ पे सेट कर सकते हैं। अब इस वाले कैरेक्टर को मैंने यहाँ पे आपको करके दिखा दिया। दूसरे वाले कैरेक्टर को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। जो बाजू में कैरेक्टर है उसको हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने इस कैरेक्टर को सिलेक्ट कर लिया। अब इसका एक्सप्रेशन मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हैप्पी वाला एक्सप्रेशन है और ये सैड वाला है, ठीक है। ये वाला जो है एंग्री टाइप का है। कुछ इस टाइप का आप यहाँ पे एक्सप्रेशन इससे करा सकते हैं।
अब ये तो दोस्तों हो गया चेहरे का एक्सप्रेशन। अभी ये इसको देख रहा है, तो आप अगर चाहते हैं एक सामने देखें तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि सामने आपको यहाँ पे जो है एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको कर लेना है क्लिक। अब ये सामने देख लेने लगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप इस तरह से इसको क्लिक करके उसको दिखा सकते हैं, मतलब साइड में जो है उसको भी आप दिखा सकते हैं और यहाँ पे आप क्लिक करके सामने भी इसको दिखा सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करके इसके हाथ को अपने हिसाब से रोटेट कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ना तो इसके हाथ को जिस तरह से आप चाहें वहाँ पे रोटेट कर सकते हैं, जो भी एनिमेशन कराना चाहें उससे आप करा सकते हैं। अब उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो कैरेक्टर आपका इस तरह से उछलने लगेगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कैरेक्टर ऐसा उछलने लगेगा। उसके बाद दोस्तों हम बाकी के ऑप्शन भी यहाँ पे समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आएंगे, कैमरा एंगल यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे कैमरा एंगल आ जाएंगे, जिस पे आप सेट करना चाहते हैं उस पे आप कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आप अपने कैमरा एंगल को अपने हाथ से भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसके छत को आप डार्क और लाइट कर सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके आप कमरे की लाइट चालू और बंद कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा जूम का, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप अपने स्क्रीन को जो है इस तरह से जूम और जूम आउट कर सकते हैं। अब सब कुछ हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है और आपको अपना स्क्रिप्ट बोलना है, जो अभी आपका लाइन रहेगा वो आपको यहाँ पे बोलना है। दोस्तों जैसे जैसे आप डायलॉग बोलेंगे उसी के हिसाब से इसका जो लिप रहेगा ना वो भी हिलना स्टार्ट हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों आपको पूरा लाइन बोलना है, जो भी आपका डायलॉग है, जो भी आपका स्टोरी है, उसी तरह से बोल के उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे सीन बन के रेडी हो चुका है, तो यहाँ पे हम प्ले करके देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा सीन बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हम प्ले कर लेते हैं। प्ले करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका एक सीन बन के रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, गैलरी में सेव करना है। सिंपली गैलरी पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपका फाइल जो है गैलरी में सेव हो जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से आप Apne mobile se इस टाइप के वीडियो को बना सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको कंप्यूटर या लैपटॉप लेने की जरूरत नहीं है इस टाइप के वीडियो बनाने के लिए, सिर्फ आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और उसके बाद दोस्तों आप इस टाइप का वीडियो बना सकते हो Apne mobile se। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद।